अपनी इस बात के लगभग आठ दिन बाद मसी येशु पत्रस योहन तथा याकोब को साथ लेकर एक उचे परवत शिखर पर प्रार्थना करने गए जब मसी येशु परार्थना कर रहे थे उनके मुख मंडल का रूप बदल गया तथा उनके वस्तर सफेद और उजले हो गए दो व्यक्ति मोशे तथा एलिया उनके साथ बातें करते दिखाए दिये वे भी स्वर्गिय तेज में थे उनकी बातों का विशय था मसी येशु का जाना जो येरुशालिम नगर में शीग्री होने पर था पत्रस तथा उनके साथ ही अत्यंत नीन में थे किन्तु जब वे पूरी तरह जाग गए उन्होंने मसी येशु को उनके स्वर्गिय तेज में उन दो व्यक्तियों के साथ देखा जब वे पुरुश मसी येशु के पास से जाने लगे पत्रस मसी येशु से बोले प्रभू हमारे लिए यहां होना कितना अच्छा है हम यहां तीन मंडब बनाएं एक आप के लिए एक मोशे के लिए तथा एक एलिया के लिए स्वयम उन्हें अपनी इन कही हुई बातों का मतलब नहीं पता था जब पत्रस ये कह ही रहे थे एक बादल ने उन सब को ढाप लिया बादल से घर जाने पर वे बहबीत हो गए बादल में से एक आवाज सुनाई थी ये मेरा पुत्र है मेरा चुना हुआ इसके आदेश का पालन करो प्रेत उसे भूमी पर पटक देता है और मेरे पुत्र को एंठन प्रारंभ हो जाती है और उसके मुक से फेन निकलने लगता है ये प्रेत कदाचित ही उसे छोड़ कर जाता है वो उसे नाश करने पर उतारू है मैंने आपके शिश्यों से विनिती की थी कि वे उसे मेरे पुत्र को जब वो बालक पास आही रहा था प्रेत ने उसे भूमी पर पटक दिया जिससे उसके शरीर में एंठन प्रारंभ हो गई किंतु मसी येशु ने प्रेत को डांटा बालक को स्वस्थ किया और उसे उसके पिता को सौप दिया परमेश्वर का प्रताब देख सभी चकित रहे गए जब सब लोग इस घटना पर अचंबित हो रहे थे मसी येशु ने अपने शिश्वों से कहा जो कुछ मैं कह रहा हूँ अत्यंत ध्यान पूर्वक सुनो और याद रखो मनुष्य का पुत्र मनुष्य के हाथों पकड़वाया जाने पर है किंतु शिश्य इस बात का मतलब समझ न पाए इस बात का मतलब उनसे छुपा कर रखा गया था यही कारण था कि वे इसका मतलब समझ न पाए और उन्हें इसके विशय में मसी येशु से पूछने का साहस भी न हुआ शिश्यों में इस विशय को लेकर विवाद छिड़ गया कि उन्हें श्रेश्ट कौन है यह जानते हुए कि शिश्य अपने मन में क्या सोच रहे हैं मसी येशु ने एक छोटे बालक को अपने पास खड़ा करके कहा जो कोई मेरे नाम में इस छोटे बालक को ग्रहन करता है, मुझे ग्रहन करता है तथा जो कोई मुझे ग्रहन करता है, उन्हें ग्रहन करता है, जिन्होंने मुझे भेजा है वो जो तुम्हारे मध्य छोटा है, वही है, जो श्रेश्ट है योहन ने उन्हें सूच ना दे प्रभू, हमने एक व्यक्ति को आपके नाम में प्रेत निकालते हुए दिखा है हमने उसे ऐसा करने से रोकने का प्रेत्म किया क्योंकि वो हम मेंसे नहीं है मत रोको उसे मसी येशु ने कहा क्योंकि जो तुम्हारा विरोधी नहीं वो तुम्हारे पक्ष में है जब मसी येशु के स्वर्ग में उठा लिये जाने का निर्धारित समय पास आया विचार द्रिड करके मसी येशु ने अपने पाव येरुशालिम नगर की ओर बढ़ा दिये उन्होंने अपने आगे संदेश वाहत भेज दिये वे शोमरोन प्रदेश के एक गाव में पहुँचे कि मसी येशु के आगमन की तैयारी करें किन्तु वहां के निवासियों ने उन्हें स्विकार नहीं किया क्योंकि मसी येशु येरुशालिम नगर की ओर जा रहे थे जब उनके दो शिश्यू याकोब और योहन ने ये देखा तो उन्होंने मसी येशु से प्रश्न किया प्रभू यदि आप आग्या दें तो हम प्रार्थ न करें कि आकाश से इन्हें नाश करने के लिए आग की बारिश हो जाए पीछे मुड़कर मसी येशु ने उन्हें डाटा तुम नहीं समझ रहे कि तुम ये किस मतलब से कह रहे हो मनुष्य का पुत्र इंसानों के विनाश के लिए नहीं परंपून के उधार के लिए आया है और वे दूसरे नगर की ओर बढ़ गए मार्ग में एक व्यक्ती ने अपनी इच्छा व्यक्त करते हुए उनसे कहा आप जहां कहीं जाएंगे मैं आपके साथ रहूँगा मसी येशु ने इसके उत्तर में कहा लोमडियों के पास उनकी अपनी मांदे होती है और पक्षियों के पास उनकी अपने घौंसले किन्तु मनुश्य के पुत्र के लिए तो सिर रखने तक का स्थान नहीं है एक अन्य व्यक्ती से मसी येशु ने कहा आओ मेरे पीछे हो लो उस व्यक्ती ने कहा प्रभू, पहले मैं अपने पिता के अंतिम संस्कार का इंतिजाम करनू। मसी येशु ने उससे कहा, मरे हुँँ को अपने मृत गाड़ने दो, किन्तु तुम जाकर परमेश्वर के राज्य का प्रचार करू। एक अन्य व्यक्ती ने मसी येशु से कहा, प्रभू, मैं आपके साथ चलूँगा, किन्तु पहले मैं अपने परिजनों से विदा ले लू। मसी येशु ने इसक्योक्तर में कहा, ऐसा कोई भी व्यक्ती जो हल चलाने को उद्यत हो, परंतु उसकी दृष्टी पीछे की ओर लगी हुई हो, परमेश्वर के राज्य के योगे नहीं।